हेलो एवरिबडी कैसे हैं आप सब लोग उमीद है अच्छ होंगे दोस्तों आज हम स्टडी करेंगे सालमन डेफिनिशन के बारे में जूरिस्पूदेंस में सालमन के डेफिनिशन काफी इंपॉर्टन डेफिनिशन है चलिए स्टार्ट करते हैं इससे पहले हमारी जो वीडि देख सकते हैं अगर आप से कुई चीज़े मिस हो गई हो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरू करिए इससे हमारी नई वीडियो की अफडेट्स आपको मिलती रहेंगी यह लिस्टी गई है हमने यह लिस्ट पहले भी सुशेर करी थी इसमें आपको दिखेंगे सभी जुरिस के डेट आप बर्थ एस्टंडिंग ओर्डर में कि सबसे पहले कौन से जुरिस हाए पिर उसके बाद किस्प्चूल के जुरिस हाए जैसे यहां पे black color से है, sociological school, फिर है historical school, फिर analytical school, जैसे हम यहां भी बात कर रहे हैं, आपको John Solomon, John Solomon है औरेंज कलर से 1862 में पैदा हुए है, analytical school से थे यह, इसका आप स्क्रिंशॉट लेकि आप रख सकते हैं, इसका आपको करने में असानी रहेगी, exam में आप इजली रिख इसको, तो हम बात कर रहे हैं, John Solomon कौन थे हैं, हमने यहां इसका photo यूज किया है, कि आपको पता चलेगी, यह John Solomon किस तरह से थे, यह 3 December 1862 में, इनकी बार्ड बार्ड हुए थे, North Sheer, North Burland, England के थे यह, died 19 September 1924 के हुए है, यह एक legal scholar थे, public servant है, और New Zealand के जज़ भी थे हैं, इन्ह जो काफी famous book रही, Solomon ने कहा कि that jurisprudence, jurisprudence जैसे हमने बताया था है कि jurisprudence एक Latin word है, jurisprudence का मतलब होता है आपका law, और prudence से कह में होता है knowledge, यानि knowledge of law, तो Solomon ने यह बात कही, jurisprudence के बारे में, कि jurisprudence is the science of civil law, science क्या है, कि science, science भी एक तरह knowledge का ही, दूसरा synonymous है, तो knowledge जो है civil law, civil law यानि कि जो नागरिक कानून होते हैं, उसकी knowledge को jurisprudence कहा जाता है, Solomon ने कहा यह बात, by law, जहां यह law की बात करें, civil law, by law, he means law of the land of civil law, कि जो law का मतलब जो है, law of the land, जो जमीन के land, जो जमीन से जुड़े हुए, जो होंगे, जैसे इंडिया का कानून हो गया अमेरिका कानून हो गया, और civil law यानि नागरिक कानून, जो वहां के नागरिकों कानून है, तो इन्हों ने कहा कि jurisprudence जो है, वो study है, knowledge है, civil law की, और law क्या है, law है आपका किसी country से जोड़ा हुआ कोई कानून, और उसके नागरिकों के कानून, इन्हों ने ये इस बात पे जोड़ दिया, कि law जो है, कोई भी law जो है, वो universally नहीं है, ऐसा कोई भी law नहीं है, कि जो इंडिया में जो law है, और वही law अमेरिका में भी हो, तो जिस चीज का punishment आपको यहां पास साल मिलता है, वो अमेरिका में भी पास साल मिले, नहीं ऐसा नह हो सकता, हर country के law जो बनाए गए है, वो society के need के according, different, different बनाए गए है, तो इन्हों की ये बात यहां पे इन्होंने कहा कि कोई भी law जो है, universally नहीं है, और jurisprudence is the science of civil law, कि नागरिकों के कानून की जो study होती है, उसको jurisprudence कहते है, and it applies within definite territory only, और जो apply होती है, जो लागू होती है वहीं पे apply होती है, ऐसा नहीं कि एक जगा आपने apply करती है, तो पुरी दुनिया में कहीं भी apply होगा, ऐसा नहीं, हट जगा की territory के साब से, वहां के law और jurisprudence अलग-अलग होंगे, jurisprudence की जो Solomon definition दी, उसमें उन्होंने कुछ particular word use करे हैं, ये तीन word use करे हैं, words which are used in Solomon definition, पहला ह नहीं है law, दूसरा है civil law, और तीसरा है science, हम ये आज ये पढ़ते हैं कि ये तीन words का मतलब क्या है, जिससे हमें आगे की study में असानी हो, तो law का मतलब है law is the body of principle, principle क्या सिध्धानतो, recognize and applied by the state in the administration of justice, administration of justice होगे आपका नियाएगा परिशान से, law जो है, वो एक body यानि के एक त structure है उनके सिध्धानतों का, जो recognize, जो पहचाने गए हैं किसके दोरा, state के दोरा, यानि state ने उन्हें लागू कराया है, और administration of justice, यानि नियाए के परिशासन में, state ने उन्हें अपलाई किया है, जो एक तरह से structure है, principle का law, जो है एक principle का structure है, जो नियाए के परिशासन ने, state न apply किया है, second है, only those body of principle, सिर्फ वही body of principle, can be called law, जो law कही जाज़कते हैं, यानि सारे body of principle law नहीं कही जाज़कते हैं, सिर्फ only वही कही जाज़कते हैं, which are applied by the court of the state, जो state की court ने कहा हो, in the administration of justice, नियाए के परिशासन में, यहाँ पर थोड़ा ये जोर देने की चीज़ है, कि सार प्रिस्पल जो है, body principle, जो है, वो law नहीं है, सिर्फ वही law है, जो state, जो state की court ने define किया है, किसके अंडर, administration of justice के अंडर, यह आप आगे समझेंगे, इसका difference, इसको आप पर आप मैंड में रखेगा, example, example जैसे Indian Dory Act 1987, although इंडिया में Dory Act जो था, मैं आपको समनी बताता हूँ, इसके अंडिया में, पर्लिमेंट से तो पास हो गिया था, लेकिन court से पास नहीं हो था, ठीक है, even if it is an act of parliament, यह parliament का act था, it cannot be called law, law नहीं का गया है, in the proper sense of the term, यह निए proper, इनके terms में, अगर proper sense में सही तरीके से का जाया है, तो इसके law नहीं का जाएगा, क्यूंकि law यहापे क अगर court ने apply किया हो, पार्लिमेंट की बाद नहीं आ रही यहाँ पे, यहाँ पे आरी court के court ने अगर apply किया है उसको, तो वो law है, नहीं तो वो law नहीं है, second उनका जो word है, यह civil law, civil law यहनी राष्टी कानून, जो नागरी के कानून होते है, civil law is dry from the latin word, यह भी latin word है, इसका न latin word जो था, latin जुबान जो है, काफी परानी जुबान है, तो इंग्लिश के बहुत से word latin से आया है, तो जिसका मतलब है state, civil law means law made by the state, जो state ने बनाए, civil law कानून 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 से, जो state ने बनाए है, and civil law does not include international law, यहाँ भी important चीज है, कि जो state ने कानून बनाए है, उनको civil law करे रहे हैं हम, लेकिन क्या है, civil law जो है, उसके अंदर international law include नहीं है, international law जो है, इन्होंने अपने उसमें include किया ही नहीं है, इन्होंने जो बनाए है, इन्होंने सारे civil law की बात कर रहे हैंगे, जो नागरी के कानून किसी, यहाँ पे आपने देखेंगे पीछे, definite territory, जो एक द science क्या होई, science का भी जो latin word है, उसका मतलब उसका knowledge से है, knowledge जो है, jurisprudence की, क्या है, वो knowledge है, civil law की, नागरी क कानून की knowledge जो है, अगर उसका ग्यान जो है, नागरी को के nागरी कानून का ग्यान जो है, वो jurisprudence है, science of jurisprudence है, international law is outside the scope of jurisprudence, यहाँ बहु यह जो दोन events आपके वाँ, इस बाज पर कृटायस भी किया है, दूसरी जूरिस ने, आप ये चीज आगे देखेंगे भी, तो हमने क्या चीज पढ़ी, लौ पढ़ी, लौ के बारे में हमने पढ़ा कि लौ क्या चीज है, और तीसरी चीज आती है, साइंस, साइंस का मतलब क्या बता हैं, जूरिक नौलिच, जूरिस नौलिच, जूरिस पूरिस पूर्ण तर्स इसको फैर सिस्टमाटिक, उसको बना हुआ है, इस सिस्टम पर लगाएंगे तो बल्फ जलेगा, ऐसा नहीं कि हवाँ में ठांग दिया, बल्फ जल गया, यह लाईट जल गया, व्या जल गया। सिस्टम बना हुआ है सिस्टमेटिक एंस सेंटिफिक सेंटिफिक यहीं कि मैंने आपको बताए कि उसके अंदर गैस होती है अकर यह गैस होती है और आपका एलिमेंट जलता है तो वह रोश्नी पाइदा जटता है सैंटिफिक स्टडी ऑफ एजिस्टिंग रूल ऑफ लॉप मर्निन कहा है जो रूज है। जो रूज कोई रू है तो इसकी जैसे कोई रू है आपको किसी की केश netsu की अपको किसी तो और साल में अपनी है कि यूरिस्टूडिट्स के इप़रूनों से अपनी डेपनिशन दिये, Every law is based on certain fundamental principle. Fundamental principle यानि basic सिद्धान, एक दिये हुए basic सिद्धान, कोई भी law जो है, वो किस पे based है, एक certain, दिये हुए basic सिद्धान के उपर, and those principle और वो सिद्धान are common to all legal system. इतने भी legal system है, इतने भी कानूनी system है, कानूनी system बने हुए है, वो सब किस पे है, fundamental principle पे बेज़ हो, fundamental principle यानि हो है, certain fundamental principle, सारा नहीं, वो certain, आप आगे देखेंगे, उसके certain में क्या-क्या चीज़ आ रही है, तो हमने इस slide में हमने पढ़ा, कि Solomon के definition के अंदर जो word यूज हुए है, law, civil law, और science law, law के बारे में आपने पढ़ा, civil law पढ़ा और science law के पढ़ा, अब हम आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ से start होती है, Solomon has defined jurisprudence in two sense, इन्होंने दो sense में jurisprudence की बात करी, पहला जो है wider sense, और दूसरा है narrow, wider, saman near, narrow, विश्टिक श्ट, समान ने अर्थ, यानि कि जो जन्रिक है, आपने जन्रिक है, आपने जन्रिक कोई बात कहे दी, और narrow, specific, यानि कोई आपने एक करा से point करके बात बताई, point बनागे दिखाया है कि, जैसे हम यहाँ बें seven column, यह दिखाते हैं, अपना column के अंदर बन करते हैं आप, साकष्य है, पिस साक्ष है तो इन सब के जो है पूरी बोड़ी यानि पूरा इन सब की study को क्या कहते है जूरिस्पूर्टेंस है अगर हम जनरिक बात कर रहे हैं आम भाशा में बात कर रहे हैं इसको हम अभी आगे बढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे इसको नारो भाशा में क्या कहेंग पूरा इंटार बॉक आपके तो इन ने चार चीज़े घए एक तो वाइडर सेंस हो गया दूसरा से विल्ला ड्राइफ की रेटिन बट्स के हुआ है जनरिक सेंस हुआ इसमें जो है यह एंटार बाडी ओफ लिग को डॉक्ट्राइन है और चौता जो हो गया चौता में जु को डुक रिंग सथरी है इनयों Just इनि पक्डिक को यहां था ओट नहीं सद्धान जर्ड एक निहिब कानून जुदान की शिड्दा बंड़ चिससे किया हमें ने कि ये दुझारी पढ़ने बसानी हो और सब गझा तो आपको प्रिशानी होगी जजकरने में जुरिस्पृइंस इस ने साइन्स ऑफ पॉस प्रिंसपल अफ स्विल्ला याणि पहले जो पॉस प्रिंसपल आफ सिविल्ला यानि कान नागरिक कानून का जो फिर्थम सिद्धान्त है वही उसका नॉलिज जो है वो जूरिस्पृटेंस कहते हैं उसको पहले चीज़ उन्हेंने कह दी पर्टिकुलर डिपार्टमंट दूसरा कह दिया साइंस आफ दा फस्ट प्रिस्पल तीसरी बात कर रहा है अंगर फंडामेंटमंटल पृस्पल ऑफ लाव बेसक सिद्धान्ट जो यह फंडामेंटल प्रिसपल वेशिक सिर्धान्त ऑफ लाव लॉत जो जो सटेट के मैसिक नागरो तो उस पर जो moral सिद्धान होते हैं आपके ideology होती है which are the basics of legal system of allegory jurisprudence की study क्या है कि बहुत सूर्शम और ideal principle जो ideal बात करेंगे हम जो नहित बात करेंगे हम which are the basics of legal system जो किसी legal system की यानि कि आपके जो कानूनी सिद्धान जो है legally बात कर रहे है यानि कि कानूनी रूप से बात कर रहे है और जो इसी भी country के legal system basic सिद्धान ते लेटिकल सिस्टम का तो यहां इननों वाइडर संस्मेन और चार बाते कहीं और पहली बात उन्हें नहीं देखी क्या कही के particular department फुदर उसका क्या था एंटार body of law जुरिस्पर्टर फिस्पर्स प्रिस्पल ऑफ सिविल दूसरा प्रेंट था fundamental principle of basics of states थीसरा था systematic study systematic study है micro or ideal physical which are the basic of legal system of elementary आगे बढ़ते है हम Solomon says that as the science of law that there may be three kinds of jurisprudence यहां jurisprudence जो होते तीन तरह हो सकते हैं पहली चीज़ देखी उन्होंने क्या कहीं यहां पर पहले उन्होंने क्या कहा पहले हमने डिसकस किया Solomon की definition में जो word use हो रहे हैं उसके बारे में हमने बढ़ा दूसरा साल्मेंड ने जूरिस्पूडेंस के दोसेंस बताया दूस्राव पाइंट मेंके यह कौन से यह वाइडर थे और तीस्ते और तीसरा यह बताया उन्होंने कि युदा की गुरिस्पूडेंस के तीन सिस्यूमेट कोडर होते हैं का sounding Bus सिस्टेमेटिक यानि कि स्टप बाई स्टप स्टेडी करना हूँ तो कहते हैं हम लोग सिस्टेमेटिक तरीके जा रहे हैं जैसे सिस्टेमेटिक यानि कि आपको एट किलास पूर एट के बाद नाइन किलास पूर फिर टैंफ पूर फिर लाइवें पूर फिर सिस्टेमेटिक ह में के बाद एकदम से 12 गलास में रजाएंगे नहीं तो वो systematic ही है, वो system टूल जागा रहा है वो गतो, it deals with the contents of an actual legal system, जो actual legal system है, जो अभी कानून है, जो कानून का जो एक system बना हुआ है, यह उसके contents में deal करता है, systematic jurisprudence, as existing at any time, जो exist कर रहा था, यह पास्ट में था, या वो past में हुआ, या present में हुआ, दोनों में ही वो exist कर रहा है, यानि कहाँ था वो, और वो उसके actual legal system के contents की study को हम systematic jurisprudence कहते है, historical jurisprudence, दूसरा, it is concerned with the legal system, जो legal system है, in its process of historical development, historical development, यहा पर क्या गया था, past or present की बात कर रहा था, यहा गया था, historical development, यानि किस वज़ा से कानून बना, किस वज़ा से उनको past साल के सजा दी गई, किसी जून के अंदर किसी को 10 साल के सजा दी गई, तो उसकी study को जो कहते है, उसके legal system की study को कहते है, historical jurisprudence, past or present को कहा रहे है, systematic jurisprudence, और जो historical की study को कह रहे है हम लोग, historical jurisprudence, the science of legislation, कानून का विक्यान, यह थर्ड है, the purpose of the science of legislation is to set forth, करते हैं, आगे होने वाला law, the purpose of science of legislation, यहनि जो legislation, जो कानून है, उसका अध्यन किस परपस से, कि आगे क्या होने वाला है, as it ought to be, क्या होना चाहिए, it deals the legal system and the purpose which it may, यहनि it deals the legal system, यह कानूनी system के साथ deal करता है, उसके साथ handle करता है, and the purpose which it may, और किस परपस से सार करता है, किस वज़ा से वो पास्ट में इस तरह से कानून मना, उसके स्टॉरिकल जूरिस्पृटन्स, और आगे आने वाले टाइम में किस तरह का law होना चाहिए, क्या society में नीर्स हारी है, क्या बुराई हो जाएंगी आगे चल कि उसके लिए क्या कानून पड़े, बनना चाहिए, क्या कह रहे हैं, the science of legislation, तो तीन चीज़े आपके हो गए, अच्छा, यहां हो गया criticism, criticism हो गया, यानि कि दूसरों ने जो objection कि दूसरे जूरिस ने कि इनके बाद बहुत से जूरिस भी आए, पहला point उनने कहा, the definition of Solomon is narrow and limited, narrow and limited कह दिये, limited क्या कह दी, एक जगा उन्होंने कह दि कि इस पेसिक, दीए, limited यहां पर कूँ कह रहे हैं यह, यहां पी इन्होंने कहा कि, यहां आप बात करेंगे, इस slide में, particular department of such doctor, क्योंकि कि किसी एक particular नहीद department की बात कर रहा है, तो इस वजह से इनको इन्होंने क्या करा, criticize किया, कि Solomon is narrow, Solomon की definition है, बहुत narrow and limited है, जादा उन्हों के बात नहीं किया, क्योंकि उन्होंने international law की बात नहीं करी, और उन्होंने society पे, society की क्या habits है, क्या custom है, उससे किस तरह से law बनना चाहिए, उसको उन्होंने कोई बात नहीं करी, तो उनको दूसे जूरिस ने उनको criticize किया, अब हमने exclude international law from the definition of jurisprudence, jurisprudence की definition, उन्होंने international law को कैसे deal करेंगे, कोई person यहां crime करेंगे, या बाहर को कोई बन्दा दूसरी गंटिका कर यहां crime करता है, उसको कैसे deal करेंगे, या यहां का बन्दा जाके वहां crime करता है, उसको कैसे deal करेंगे, उन्होंने international law को पाती ही नहीं करी, तो यह पाइनों को जैनी, उन्होंने, एस पर लीगल, all the legal doctrine कि सारी legal जित्ते, कानुन सिध्धान हों सभगि स्टड़ी, और सारी books of law का इस्टड़ी जो है जुरिस्प्रॉडन, नो एक तरह से यह लिमिट कर दिया, दूसरी तरह उनों ने कह दिया, specific में कि यहां पर उन्हों ने कह दिया कि जो specific study है तो उन्हों ने इस तरह से इन्हों ने उसकी limit बांदी उन्हों ने ज्यादा दूसरे जूरिस की तरह उसके बाद नहीं करी कि society की क्या needs है या उस पर क्या needs के लॉडिंग बनने चाहिए क्या society changes बने चाहिए वो सब इन्हों ने जादा बात नहीं करी तो यह पर्टिकुरर लीग असिस्टें के अंदर कि यहां फी लाग में जाती प्री न को नहीं पर बनाती अफ़ीव व कोड़्स बनाती है जिसकिए उन्हों उन्होंने पार्लिमेंट को कुछ वैलो नी दी, उन्होंने कहा कि law वही है जो code बना है थैंक्स फॉर वाचिंग law magnet दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like और share जरूर करिए अपने दोस्तों के WhatsApp गूरूप में, LLP के Facebook गूरूप में हमारी वीडियो को share करिए हमारी चैनल को subscribe करके bell बटन पर जरूर किलिक करें जिससे आपको हमारी हर नई वीडियो की update सबसे पहले मिले